नमस्कार किसान भाईयो आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्रोनेक्स्ट में स्वागत है जहाँ पर आपको क्रिशी सम्बंदे जानकारी उपलप्त करवाई जाती है आज हम बात करेंगे मिडची की फसल में फूल जड़ने के मुख्य कारणों के बारे में और उसके उपाई के बारे में मिडची की फसल में फूल जड़ने के कुछ मुख्य कारण होते हैं जैसे की मौसम, बारिश, आदर्ता, कीट और अवरकों का अंसंतुलित होना सबसे पहले तो किसान भाईयों को मिट्टी परिक्षन करना चाहिए और उसके आधार पर संतुलित मात्रा में खाद वा अवरकों का इस्तमाल करना चाहिए सिचाई डिप्ट तकनीक से ही करनी चाहिए और ध्यान रहे सिचाई एक दिन छोड़ कर ही करनी चाहिए कीट वा रोगों की पहचान समय से करनी चाहिए और उनके रोगताम भी समय से करने चाहिए और किसान भाईयों अपने खेतों के चारो तरफ फूल लगाएं इससे तितलियां और मधुमक्खियां आएंगी जो की मिर्ची की खेती के लिए लाब कायक होती है एक एमल एंडबल ए साड़े चार लीटर पानी में मिलाकर दो से तीन बार पंदरा दिन के अंतराल में छिड़काव करने से इस बिमारी को रोका जा सकता है अगर आपको यह जानकारी उपियोगी लगी तो इस वीडियो को लाइक एवम शेयर अवश्या करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें धन्यवाद